लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लगने के बाद प्रशासन एक्शन में आ गया है। 28 फरवरी को सागर शहर के कनेरा देव में हुए मर्डर के मामले में आरोपियों के ऑफिस पर बुलडोजर चलाने की कार्रवाई की जा रही है। प्रशासन के द्वारा आरोपियों के द्वारा जो अतिक्रमण किया गया था, उसको तोड़ने की कार्रवाई की जा रही है। बड़ी संख्या में सुरक्षा व्यवस्था संभालने के लिए पुलिस बल मौजूद है। वहीं इसके अलावा बुलडोजर चलाकर अतिक्रमण वाले हिस्से को तोड़ने की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। भारी संख्या में यहाँ पर आसपास के लोग भी पहुँच गए हैं। वहीं इसके अलावा यहाँ पर एडिशनल एसपी और एसडीएम विजय डेहरिया भी मौजूद हैं। इनकी मौजूदगी में अतिक्रमण तोड़ने की कार्रवाई शुरू की गई है। प्रशासन के द्वारा पिछले दिनों यहाँ पर सीमांकन कराने की कार्रवाई की गई थी, जिसके बाद यहाँ पर बोर्ड चस्पा किया गया था और उनको सामान निकालने की मोहलत भी दी गई थी। ये काम होने के बाद आज प्रशासन ने बुलडोजर चलाने की कार्रवाई शुरू की है और अतिक्रमण हटाया जा रहा है। बता दें कि 28 फरवरी को भाजपा नेता मस्तराम घोसी और उनके अन्य भाई और सहयोगियों ने यहां पर निर्मल पटेल नाम के एक युवक के साथ मारपीट की थी, जिसके बाद उसकी जान चली गई थी। इसके बाद बिना पुलिस को सूचना दिए ही यहां पर इन लोगों ने अंतिम संस्कार करवा दिया था। जब मामले की सूचना पुलिस को लगी तो पुलिस ने इसने तफ्तीश शुरू की थी और करीब तीन दिन बाद मामला दर्ज किया जा सका था। इस मामले में तेरह आरोपी बनाए गए हैं।
पुलिसकर्मी वगैरह।